अंडा करी की सब्ज़ी अगर आपको खाना पसंद है तो आप हमारी तरह से बनाइए दोस्तों। ये बहुत ही टेस्टी और लाजवाब अंडा करी है। इसको कैसे बनाना है हम आपके साथ पूरा वीडियो शेयर करेंगे। आप लोग पूरी वीडियो देखिएगा दोस्तों। हमने यहाँ पर छः अंडे लिए हैं और इनको हमने बॉईल कर लिया है और छील भी लिया है। तो इस तरह से आप छिलका हटा लीजिए और इसको छौंकने के लिए हमने यहाँ पर प्याज ले लिए हैं, थोड़े से खड़े मसाले लिए हैं, हरी मिर्च लिए हैं और यहाँ पर हम खड़े मसाले में सिर्फ हम लेंगे दालचीनी, दो लौंग और एक छोटी इलायची है यहाँ पर, तेज पत्ता है, हरी मिर्च को हमने बीच से फाड़ लिया है और अंडे में हम छेद कर देंगे। छेद बनाना बहुत ज़रूरी है, नहीं तो ये अंडे फट जाते हैं, तो इससे आप जल भी सकते हैं, तो इसलिए अंडे में छेद ज़रूर करें। वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत करिएगा। वीडियो अगर पसंद आए तो लाइक करना, शेयर करना, चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिएगा दोस्तों। तो ये हमारे अंडे तैयार हो गए हैं और हमने ली है हरी मटर दोस्तों। ये हरी मटर से ही आपको बनाना है, जो हरी हरी मीठी ताज़ी मटर आती है उसी से ये सब्ज़ी आप बनाइए तो आपको बहुत अच्छी लगी है। तो जल्दी करिए, नहीं तो ये सीजन भी चला जाएगा। और इसको बनाना बहुत आसान है। पहले हमने कढ़ाई में तेल डाला है, तो तेल यहाँ पे हमने सरसों का लिया है। सरसों के तेल से जब आप सब्ज़ी बनाते हैं तो बहुत टेस्टी बनती है। अगर नहीं है तो आप रिफाइंड तेल भी ले सकते हैं। और ये सारे अंडे इसी में डाल के आप फ्राई कर लीजिए, एक एक करके फ्राई करिए। इनको पूरी तरह से गोल्डन ब्राउन होने तक आपको फ्राई करना है। फ्राई किए बगैर आप सब्जी को नहीं बनाइएगा, नहीं तो ये उतनी टेस्टी नहीं बनेगी। तो इसलिए इसको फ्राई करना बहुत ज़रूरी है। उलट पलट करके आप इसको अच्छे से सेंक लीजिए चारों तरफ से। जब ये पक जाएंगे तो वो आपको दिखाई देने लगेंगे, गोल्डन ब्राउन हो जाए हो जाते हैं, इनका कलर गोल्डन ब्राउन दिखाई देगा। तो इस तरह से आप इसको फ्राई कर लीजिए चला चला के। अंडे हमारे फ्राई हो चुके हैं, पक चुके हैं, चारों तरफ से गोल्डन ब्राउन हो चुके हैं। बहुत ज़्यादा इनको जलाना नहीं है। और आप ये सारे अंडे निकाल लीजिए। तो यहाँ पर सारा अंडा हमने निकाल लिया है फ्राई करके। तेल हमारा बहुत ज़्यादा है तो इसमें से तेल हम थोड़ा सा कम कर देंगे और जो तेल हमारा बचेगा लिमिटेड तेल में हम इस सब्ज़ी को तैयार करेंगे। तो यहाँ पर सबसे पहले हम खड़े मसाले डालेंगे, इसी तेल में हम सब्ज़ी बनाएंगे। खड़े मसाले जब हमारे पक जाएंगे तब हम इसमें डाल देंगे कटा हुआ प्याज और हरी मिर्च जो कि मैंने काट के रखी है। तो ये मसाले हमारे पक चुके हैं और अब हम इसमें डाल देंगे हरी मिर्च और कटे हुए प्याज। इनको हम लगातार चला चला कर भून लेंगे। इनको भी हमें गोल्डन ब्राउन होने तक भूनना है। जब प्याज पकने लगे तब हम इसमें लहसुन अदरक का पेस्ट भी डाल देंगे। तो एक चम्मच के करीब हम इसमें अदरक लहसुन का पेस्ट डालेंगे और इसको भी हम चलाएंगे और इसको भून लेंगे। ये पक जाएगा तब हम इसमें डालेंगे हल्दी पाउडर, लाल मिर्च पाउडर, धनिया पाउडर और गरम मसाला। तो आधा चम्मच हमने गरम मसाला डाला है, दो बड़े चम्मच हमने यहाँ पर धनिया पाउडर डाला है, आधा चम्मच हमने लाल मिर्च डाली है। तो हमने हरी मिर्ची भी डाली थी, इसलिए हम लाल मिर्ची यहाँ पर कम डाल रहे हैं। एक टमाटर आप डाल लीजिए और इसको भी बढ़िया से पका लीजिए। टमाटर को अच्छे से पकाने के लिए आप इसमें थोड़ा सा पानी ऐड कर दीजिए ताकि ये जो हमारे मसाले हैं जल्दी से पक जाएँ, इसलिए पानी थोड़ा सा ही डालिए। दो तीन चम्मच पानी हमने डाला है। सूखा सूखा हमारा मसाला था तो मसाला ना जले, इसलिए हमने यहाँ पर पानी ऐड किया है। और अब ये मसाला हम अच्छे से पकाएँगे। इसमें हम स्वाद अनुसार नमक भी डाल देंगे। टमाटर के साथ ही हमें नमक भी डालना है। नमक डालने से टमाटर हमारे जल्दी गलेंगे तो हमने यहाँ पर एक चम्मच नमक डाला है और इसको हम चलाएँगे और अच्छे से भून लेंगे। मसाला भूनना बहुत ज़रूरी है। जितना अच्छे से मसाला भुनेगा उतनी ही ज़्यादा टेस्टी सब्ज़ी आपकी बनकर तैयार होगी। आप लोग देख सकते हैं कि ये मसाला हमारा पूरी तरह से पक चुका है, टमाटर गल गए हैं। अब हम यहाँ पर मटर डाल देंगे। तो ये मटर डालकर हम दो से तीन मिनट तक ऐसे ही चलाएँगे और उसके बाद हम इसमें पानी ऐड करेंगे। तो पानी आप बहुत ज़्यादा मत डालिए। अगर आप इस सब्ज़ी को गाढ़ी बनाना चाहते हैं तो पानी कम डालिएगा, लेकिन अगर ग्रेवी वाली बनाएँगे आप तो थोड़ा पानी ज़्यादा आपको डालना पड़ेगा। तो लगभग डेढ़ गिलास पानी हम इसमें डालेंगे, क्योंकि हमें बहुत ज़्यादा ग्रेवी वाली सब्ज़ी नहीं चाहिए। लुटपुटी सब्ज़ी हमको पसंद है तो इसलिए हम लुटपुटी सब्ज़ी बनाएँगे और प्लेट को ढक देंगे। दो मिनट के बाद हम प्लेट को उठाकर देखेंगे और सब्ज़ी को चला देंगे। मटर में उबाल आ गया है और इसी कंडीशन में अब हम यहाँ पर जो हमारे पकाए हुए अंडे हैं वो भी हम इसी में डाल देंगे और डालने के बाद हम इसको भी चला देंगे और चलाने के बाद हम ढक्कन लगा देंगे। छः से सात मिनट के बाद हम ढक्कन को हटाएँगे और सब्ज़ी को एक बार चेक करेंगे। तो आप देख सकते हैं कि ये हमारी सब्ज़ी पक गई है, मटर के दाने भी पक चुके हैं। आप लोग जब भी बनाएँ तो इसका ध्यान रखें कि ये मटर आपकी ताज़ी होनी चाहिए, हरी वाली मटर होनी चाहिए। आप बिल्कुल भी पैकेट वाली मटर का इस्तेमाल मत करिएगा। तो हरी मटर से ये सब्ज़ी बहुत टेस्टी बनती है। तो ये सब्ज़ी हमारी बनकर तैयार है। हमने गैस को बंद कर दिया है। कटा हुआ हरा धनिया हमने डाल दिया है। इस सब्ज़ी को आप चाहें तो रोटी के साथ खाएँ, चावल के साथ खाएँ, आपको बहुत टेस्टी लगेगी। तो सब्ज़ी हमारी फटाफट बनकर तैयार है दोस्तों। वीडियो हमारी कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बता देना। हमारी वीडियो को पूरा देखने के लिए आप सब सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। इस सब्ज़ी को आप किसी भी बर्तन में पलट लीजिए और सर्व करिए।